Very very good evening to all of you. तो mathematics to finance में आज हम न्यू टॉपिक पर आ चुके हैं। इससे पहले ऑलरेडी हमने सिंपल इंटरेस्ट को समझा, इससे पहले हमने कंपाउंड इंटरेस्ट को भी समझा। कंपाउंड इंटरेस्ट में हमने जब रेट डिफरेंट होता है हमने इस चीज को भी समझा, कॉन्टिन्यूसली को भी हमने अच्छे समझा। तो सभी तमाम टॉपिक को कवर करने के बाद और आज की क्लास का हमारा टॉपिक रहेगा nominal and effective rate of interest. तो बच्चे nominal and effective rate of interest क्या होता है? तो सबसे पहले आपके मन में क्वेश्चन होगा कि सर ये नॉमिनल क्या होता है और ये इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। दो चीजें हैं। पहले आपके मन में दो सवाल है, आइए इन दो सवालों के जवाब ले लेते हैं, उसके बाद मैं इस सवाल पर दोबारा लौट करके मैं आऊंगा। ठीक है जी, बात समझे? आइए पहले समझते हैं नॉमिनल और इफेक्टिव क्या होता है। जैसे बच्चे एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल समझिएगा पहले। देखिए प्रिंसिपल मान लीजिए वन थाउजेंड रुपीज है, एग्जाम्पल के लिए समझिएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है, इंटरेस्ट जो है टाइम ड्यूरेशन वन ईयर है और इंटरेस्ट चार्जेबल हर सिक्स मंथ में है। तो मैं ये देखता हूं कि छह महीने में मेरा कितना पैसा बनेगा। पहले मेरी बात, पहले पूरी कहानी समझ लीजिए, फिर बताऊंगा आपको नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। अब देखिएगा, सबसे पहले आपको यहां पर मुझे ये बताना है कि कितना आपको कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा, सी आई। मेरा सवाल ये है। तो आप किस तरीके से, आप एज अमाउंट निकाल लो पहले, ठीक है। अमाउंट का फॉर्मूला क्या दिया था आपको, amount equals to one bracket one plus R by hundred और रेस टू पावर क्या हो गया आपका एन, ठीक है। अमाउंट इक्वल्स टू प्रिंसिपल। तो सॉल्व करेंगे आप, तो उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा, आपको एन निकालना है। तो हर सिक्स महीने में इंटरेस्ट चार्ज करते हो तो वन ईयर में कितनी बार इंटरेस्ट चार्ज करोगे, दो बार। तो एन मीन्स होता है कि कितनी बार इंटरेस्ट चार्ज होगा। तो हर सिक्स मंथ में चार्ज करते हो तो वन ईयर में हाफ ईयरली है तो टू टाइम्स। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट को मॉडिफाई करोगे तो इसको ट्वेल्व से ऑलवेज डिवाइड करते हैं, ट्वेल्व से, तो वन बाय टू आया, तो इसको आप वन बाय टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, पांच परसेंट। तो यहां पर अब मैं अप्लाई करने जा रहा हूं, प्रिंसिपल क्या है मेरे पास में one thousand, one plus rate of interest क्या है मेरा पांच परसेंट यूज करूंगा और ये दो बार। तो सॉल्व करते हैं क्या आया, एक हजार, सॉल्व करेंगे तो एक बटा बीस मतलब कि इक्कीस बटा बीस मल्टीप्लाई बाय इक्कीस बटा बीस। क्लियर है जी? सॉल्व करेंगे तो यहां पर आपके पास में सबसे पहले दो जीरो रिमूव हो गया, उसके बाद आपके पास में क्या आया, पांच आ गया। सॉल्व करेंगे चार सौ इकतालीस गुणा पांच बटे में क्या आया, दो। आप सॉल्व सॉल्व करेंगे तो पांच पांच चौक बीस, दो पांच चौक बीस, दो बाईस और बटे में दो, तो सॉल्व करेंगे क्या रिजल्ट आएगा, दो एकम दो, दो एकम दो, जीरो, दो दूनी चार, दो पंचे दस। कितना रिजल्ट आया मेरे पास में, ग्यारह सौ पांच, सॉरी ग्यारह सौ दो रुपए पचास पैसा, ये रिजल्ट आया सॉल्व करने के बाद। अब अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो आपको कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिला, प्रिंसिपल एक हजार लगाया था, अमाउंट इतना हो गया, तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना मिला आपको, तो कंपाउंड इंटरेस्ट आपको मिला एक सौ दो रुपए पांच पैसा। क्लियर है बात समझे? हाफ ईयरली चार्ज करा, लेकिन अगर मैं हाफ ईयर, मुझे इतना ही रिटर्न लेने के लिए, सेम रिटर्न लेने के लिए, और अगर मैं हाफ ईयरली चार्ज नहीं करता तो मुझे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रखना था, जिससे कि मैं एनुअल ही चार्ज करूं, हाफ ईयरली चार्ज ना करूं, एनुअल ही रखूं और मुझे सेम रिटर्न मिल जाए। तो मतलब मुझे एक सौ दो रुपए, एक सौ दो पॉइंट ये मुझे ब्याज लेने के लिए किसके ऊपर, हजार के ऊपर मुझे ये इंटरेस्ट चार्ज करना है। तो ये थाउजेंड का कितना परसेंट है, ये थाउजेंड का कितना परसेंट है आपका, तो कितना हो गया ten point two five percent है या नहीं है। तो या तो मैं ten percent half yearly charge कर लूं या फिर मैं ten point two five percent annually charge कर लूं, मेरा रिजल्ट सेम आएगा। क्लियर है? तो एक तरीके से देखा जाए टेन परसेंट हाफ ईयरली का इफेक्टिव क्या निकला, rate of interest ten point two five percent निकला। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं और इसको हम इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये किस्सा समझ में आया कि नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है और इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है। मेरी बात समझे? क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को तो पूछिए। पहले आप इस चीज को देख लीजिएगा डियर, पहले मैं सिलेबस को भी थोड़ा सा आगे करना। लास्ट क्लास में मैंने डाउट लिया था ना आपका टू पॉइंट टू एक्सरसाइज से, सारे क्वेश्चन मैंने पूछे थे, बट दोबारा मैं आपके डाउट ले लूंगा, लेकिन हमारे लिए सबसे पहले जरूरी ये भी कि सिलेबस की रफ्तार भी बनी रहे। बताइए, पहले बताइए नॉमिनल समझ में आया? What is the effective rate of interest equivalent to nominal आठ परसेंट, जो मैंने दस परसेंट बताया था ना आपको, वो हमारा नॉमिनल था, और उसको अगर मैं वो, वो जो मैंने हाफ ईयरली बताया था, सेम रिजल्ट प्रोड्यूस करने के लिए मुझे एनुअली किस रेट ऑफ इंटरेस्ट को रखना चाहिए, तो क्या आया था मेरा वहां पर ten point two five percent आया था, तो वो मेरा क्या था, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट था। तो यही क्वेश्चन है, what effective rate is equivalent to a nominal rate of eight percent. तो एट परसेंट है converted क्वार्टरली। तो आठ परसेंट क्वार्टरली जो रिटर्न देता है उसी के इक्विवेलेंट रिजल्ट को पाने के लिए मुझे कितने percent annually rate of interest रखना चाहिए। मेरी बात समझे? क्या हुआ, मैंने एक से कहा कि आठ परसेंट आपको दिया मैंने कंपाउंड इंटरेस्ट क्वार्टरली, आपसे मुझे एक इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है, एक इंटरेस्ट मिलेगा। अगली पार्टी मुझे कहती है कि भैया ये हाफ ईयरली क्वार्टरली वगैरह कुछ नहीं, जो है साल का हिसाब होगा, साल में आके ब्याज देना, ये रोज आके मेरे दरवाजे पर मत खड़खड़ाना। मैं चाहता हूँ उससे भी उतना ही ब्याज लूँ जितना कि मैंने इससे लिया। इससे तो मेरा फायदा क्या हुआ कि मैंने आठ परसेंट के लिए क्वार्टरली कर लिया, साल में चार बार जाता, ब्याज लगता, ब्याज के ऊपर ब्याज लगा देता, एक बार जाता इंटरेस्ट, then अगली बार जाता तो उस प्रिंसिपल पर भी, then interest पे भी इंटरेस्ट। तो मैं इस तरीके से करता रहता। मैं ये नहीं कर रहा चा, चार बार में बत्तीस परसेंट ले लेता। खैर अगर मैं आठ परसेंट कर रहा हूँ, आठ परसेंट कर रहा हूँ तो चार बार जाऊंगा तो दो परसेंट भी हो जाएगा, तो चार बार जाऊंगा तो आठ परसेंट तो रहेगा रहेगा, लेकिन जो इंटरेस्ट दो परसेंट के इंटरेस्ट पे फिर इंटरेस्ट, फिर उस पर भी इंटरेस्ट, उसके मेरा मुझे फायदा मिलेगा। समझे या नहीं समझे? तो मैंने सोचा यार कि यार इस ये भाई साहब जो हैं इनको तो मैंने आठ परसेंट क्वार्टरली बोल दिया है, हर महीने हर जो है तीन महीने बाद जाएंगे, हाँ आठ परसेंट नहीं लेंगे, दो परसेंट ही लेंगे क्योंकि वे क्वार्टरली में जाएंगे तो तो लेकिन चार बार की वजह से इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट ज़्यादा लग जाएगा। लेकिन वो एक दूसरे भाई साहब कहते हैं कि मेरे पास में इतने बार बार मत आना, एक ही बार आना साल में। तो सवाल ये कि मुझे उससे इतना ही रिटर्न चाहिए, उतना ही इंटरेस्ट चाहिए, और ये कहेगा कि भैया मेरे से ज़्यादा चार्ज मत कर लेना, मेरे से कम किसी से चार्ज मत करना, जैसे मेरे से करा वैसे करना। तो सवाल यह है मेरा कि सेम एट परसेंट क्वार्टरली जो इंपैक्ट डाल रहा है, अगर मैं इसको एनुअली लेकर के चलूं तो मुझे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रखना चाहिए, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहने वाला है इसका, समझे? तो यहां पर मैं सिंपल क्या फॉर्मूला अप्लाई करूंगा इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट का। यहां पर ये बात आपको पहले समझ में आई या नहीं आई, बताइए जरा, क्लियर है? कोई डाउट? तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है आपके पास में, आप इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल रहे हैं ना आप इफेक्टिव, तो आप एक काम कीजिए simple, one plus R by hundred raise to power N minus one कर दो, क्योंकि वन तो होता है आपका ओरिजिनल प्रिंसिपल रेट होता है कि कितना उस पर एक्स्ट्रा मिल रहा है, प्लस कर दोगे तो एज अमाउंट अमाउंट कितना हो जाएगा, उसमें वन माइनस करोगे तो प्रिंसिपल डिडक्ट हो जाएगा, वापस आपका इंटरेस्ट इंटरेस्ट आ जाएगा। तो कभी भी आपको इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है तो प्रिंसिपल छोड़ दो, यहाँ पर क्या लगेगा आपका माइनस वन लगेगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट तो पूछ लीजिए। तो हमेशा इस फॉर्मूले को आप ध्यान रखेंगे।
क्लियर है? अब मैं यहां पर रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल रहा हूं इफेक्टिव, तो one plus rate of interest क्या है, आठ परसेंट, आठ बटा सौ। लेकिन क्या है क्वार्टरली, तो क्वार्टरली में क्या होता है, चार बार इंटरेस्ट होगा, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट को क्या करूंगा मैं, चार से डिवाइड होगा या नहीं होगा, नहीं तो फिर देख लो। Rate of interest eight percent है, टाइम कुछ नहीं गिवन है तो साइलेंटली वन ईयर मान के चलिए, ठीक है जी। फिर कितने साल के लिए, क्वार्टरली, हाँ तो कुछ नहीं तो वन ईयर मान के चलिए। तो यहाँ पर आपके पास में क्वार्टरली है, थ्री मंथ में इंटरेस्ट चार्जेबल है, तो डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करोगे तो क्या आएगा, वन बाय फोर आएगा ना। तो आप इसको वन बाय फोर करोगे तो क्या आएगा, टू परसेंट आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कितनी बार आ जाएगा, हर तीन महीने में आ रहा तो यहाँ पर फोर टाइम्स आ जाएगा, ये आपका एन हो गया। तो बस रेट ऑफ इंटरेस्ट इफेक्टिव निकालना है आपको, तो one plus two by hundred, और यहाँ पर मेरे पास में क्या हो गया, ये मेरे पास में एन की जगह पर क्या यूज करूंगा मैं, फोर माइनस वन। ये बात समझ में आपको आई? नहीं तो चार से डिवाइड रेट को कर देते हैं, चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सॉल्व करते हैं, rate of interest, effective rate of interest equals to आपके पास में एक बटा पचास, तो क्या आ गया आपके पास में one plus zero point zero दो, ठीक है, कि power four and minus one. Rate of interest effective क्या आएगा हमारा, one point zero two raise to power four minus one. इसको तो हम कैलकुलेटर पे कैलकुलेट कर सकते हैं ना, किसी टेबल की तो रिक्वायरमेंट नहीं, दो चार वैल्यू तो हम निकाल ही सकते हैं। One point zero two multiply by one point zero two, one point zero two कितना है यहाँ पर, one point zero eight two four minus one करूंगा तो क्या आएगा, zero point eight two four. Clear है, जीरो पॉइंट जीरो एट क्लियर है। अब आपको इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या आया eight point two four percent. तो ये क्या हो गया, ये इसका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया। अगर आप आठ परसेंट किसी से क्वार्टरली चार्ज कर रहे हैं तो एक साल में जो रिटर्न आएगा उसकी जगह पर आप कह सकते हैं कि भैया आप एनुअली ऐसा करो eight point two four percent दे दो साल का, बात खत्म। ये क्वार्टरली क्वार्टरली छोड़ दो, मुझे मेरा उतना रिटर्न मिल जाएगा। बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? तो आपको nominal and effective rate of interest समझ में आया या नहीं आया?
अब ऐसे ही क्वेश्चन एक, find the effective rate of equivalent to the nominal rate six percent converted monthly and continuously. पहले मंथली कह रहा है, तो मंथली हो तो आपको पता ही है कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे हम, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इफेक्टिव निकालने के लिए हम one plus R by hundred raise to power n n minus one लगाने वाले हैं, ठीक है। चलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट इफेक्टिव निकाल रहे हैं हम। तो यहां पर क्या है मेरे पास में, one plus rate of interest कितना है मेरे पास में, सिक्स परसेंट है ना, क्लियर है जी, छह बटा सौ, क्लियर है जी। और लेकिन मंथली है तो मंथली का मतलब क्या होगा, मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह से डिवाइड हो जाएगा और टाइम गिवन नहीं है तो एक साल मानेंगे, तो आपका एन भी क्या होगा, ट्वेल्व यूज होगा। ये बात समझ में आपको आया या नहीं आया, या बाबा करके दिखाना पड़ेगा? क्लियर है जी, कोई डाउट किसी बच्चे को? अब यहां पर आप क्या करेंगे, माइनस वन करेंगे, तो rate of effective rate of interest equals to, अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, दो से कट गया तो वन प्लस वन अपॉन दो से कटेगा नहीं तो क्या आ गया, two hundred raise to power twelve minus minus one. तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इफेक्टिव निकाल रहे हैं तो क्या हो गया मेरे पास में, दो सौ एक बटा दो सौ की पावर ट्वेल्व माइनस वन। वो तो कैलकुलेटर था उस समय, तो दो तीन चार तक तो कर दिया हमने, लेकिन पावर बारह को सॉल्व करने में तो आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि भैया कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया आपने, एक बार ज़्यादा मल्टीप्लाई तो नहीं कर दिया, कम तो नहीं कर दिया, तो आपके लिए बड़ी समस्या आने वाली है। रेट ऑफ इंटरेस्ट तो सॉल्व करते हैं हम, एक काम कर लेते हैं ना, बोथ साइड मल्टीप्लाई बाय लॉग करेंगे तो आपके पास में ये यहाँ तो लॉग आ जाएगा, फिर आपके पास में ये वन से आपके साथ में उलझ जाओगे। इस एक को यहाँ ले आता हूं मैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेशन सीख लो यहाँ पर भैया। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट ये प्लस वन यहाँ आ गया, अभी मैंने कुछ लॉग वॉग नहीं लिया, दो सौ देखिएगा क्या करा, बस इसको यहाँ ले आया मैं, मैंने कुछ लॉग नहीं लिया। अब मैं लेने जा रहा हूं log, taking log both side, ठीक है जी, log rate of interest effective plus one equals to, यहां लॉग लूंगा तो क्या आ जाएगा ट्वेल्व, क्लियर है जी, ट्वेल्व यहां आ जाएगा और क्या हो जाएगा मेरे पास में लॉग दो सौ एक ए अपॉन बी है ना, तो ए माइनस बी हो जाएगा ना, log A minus B, log two hundred, clear है जी। ये आएगा, जैसे लॉग से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये ट्वेल्व नीचे आ जाएगा, लॉग this, तो इसको लॉग कैसे लिखेगा बताओ जरा, तो उस चीज को लॉग कैसे लिखेगा, लॉग तो उसको ऐसे लिखेगा ना। सर एग्जाम तक तो हो जाएगा सिलेबस, because exam is, यार क्लास के बीच में ऐसे क्वेश्चन पूछते हो।
कह रहे रेट चेंज नहीं कर दो, बारह से डिवाइड कर तो दिया मैंने, बारह से डिवाइड क्यों करा था, बारह महीने था ना, या तो कर दो या तो आप एक बटा दो लिख दो, या तो मैंने बारह से डिवाइड यहाँ कर दिया, कर दिया चेंज मैंने रेट ऑफ इंटरेस्ट। क्लियर है जी? कोई डाउट है तो भैया प्लीज पूछिए, कोई भी डाउट अगर आपको है तो आप जरूर पूछें, ठीक है। सॉल्व करें। खैर आपके पास में एक टेबल होता है ना, रेट ऑफ इंटरेस्ट का टेबल होता है, तो आप उस टेबल से बारह पे जा सकते थे वैल्यू देखने, डिवाइड कर देते पूरा पूरा और उसका देखते बारह पे क्या उसका है, बारह एन हो तो क्या होगा, वो कर सकते हो। पर वो इतनी टेबल तो नहीं दी, इतनी शीट तो नहीं मिलेगी, ज़्यादातर लॉग टेबल दे देगा आपको और ई की वैल्यू दे देगा, और ज़्यादा कुछ आपको देगा नहीं। तो आपको यहाँ पर सॉल्व करना भी आना चाहिए। ट्वेल्व, अब लॉग दो सौ एक की वैल्यू आप निकालेंगे, क्या होगा, देखो लॉग बीस पे एक देखना है ना मैं, लॉग बीस पे एक देखना है हमें, तो तीस बत्तीस, तीन है, तीन डिजिट है ना, तो दो डिजिट, टू पॉइंट तीस बत्तीस, क्लियर है, एक कम कर दो तीन डिजिट होगा। और उसके बाद माइनस दो सौ बीस पे जीरो, तीन डिजिट है तो टू पॉइंट तीस दस, क्लियर है जी। तो log R E plus one, यहाँ कुछ करने की नीड नहीं है आपको, सॉल्व करते हैं। ट्वेल्व इंटू टू से टू तो जीरो हो गया, बत्तीस कितना बचा आपका, जीरो पॉइंट जीरो जीरो बाईस, क्लियर है जी। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो log R E plus one equals to, solve करेंगे आप तो ये क्या आएगा आपके पास में, बारह दूनी चौबीस, दो बारह दूनी चौबीस, दो छब्बीस, ठीक है, और एक दो तीन चार का पॉइंट था तो चार के बाद पॉइंट यहाँ पर आ गया। क्लियर है जी, बात समझे। अब अगर आप यहाँ देखते हैं, ये रहा, क्लियर है। अब आप यहां पर देखेंगे कि क्या करना है आपको, ये एंटी लॉग वैल्यू निकालने पड़ेगा आपको। क्या करेंगे आप, R E plus one equals to anti log of zero point zero two, अच्छा पहले मल्टीप्लाई नहीं करा मैंने इसको, देख लेते हैं करके, zero point zero double two multiply by twelve, zero point दो सौ चौंसठ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करोगे आप, एंटी लॉग निकालोगे किसका, zero point zero two six four का एंटी लॉग निकालोगे। क्लियर, जीरो दो सिक्स पे चार, तो क्या वैल्यू आई एंटी लॉग की, देखते हैं। ये आपका एंटी लॉग टेबल, और किस पे निकालना है, जीरो पॉइंट टू पर जाना है, तो चले गए जीरो पॉइंट टू पर चले गए, पॉइंट जीरो टू पे चले गए, सॉरी पॉइंट जीरो टू पे चले गए और सिक्स पे आ गए, पॉइंट जीरो टू पे गए और फिर सिक्स पे आ गए, दस बासठ, और फिर चार पे जाना है एक, तो दस तिरसठ हो गया। क्या हुआ, दस तिरसठ। क्लियर है जी, समझे? तो इसका क्या है, जीरो, तो इसे एक प्लस कर दो तो किसके बाद पॉइंट आएगा, एक के बाद पॉइंट आएगा ना, this one. और यहाँ पे मेरे पास में R E equals to one minus करूंगा तो क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट सॉरी हाँ पॉइंट जीरो सिक्स थ्री, और फिर मैं रेट के लिए मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करूंगा तो क्या आ जाएगा, six point three something. Clear है जी?